Hi friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए आज हम बनाने वाले हैं ट्वेंटी मिनट्स में egg curry aloo के साथ में। मैं आलू का थिक ग्रेवी बनाऊंगी, मसाले कम यूज़ करके। तो चलिए मैं ये रेसिपी आपको बताती हूँ कि कैसे मैं बनाती हूँ और ये बहुत टेस्टी बनता है। तो मैंने लिया है पाँच आलू, क्योंकि मैं थोड़ा थिक ग्रेवी बनाऊँगी, और मैंने पाँच अंडे भी लिए हैं। तो आप अपने हिसाब से आपको जितना लेना हो क्वांटिटी, आप उस हिसाब से ले लें। तो चलिए, अब मैंने अंडे को छीला नहीं है, तो मैं अंडे को अच्छे से छील लेती हूँ। देखिए, अंडा बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट बॉईल हो गया है। मैं इसकी रेसिपी फिर कभी नेक्स्ट में डालूँगी, नेक्स्ट टाइम। तो अंडे को परफेक्ट कैसे बॉईल करते हैं। और मैंने डेढ़ प्याज लिया है, मैंने छील कर उसे रख लिया है धोकर, और उसके मैं पतले पतले काट लूँगी। नॉर्मल जैसे हम लोग प्याज डेली बेसिस पे काटते हैं, बस मैंने इसको ऐसे ही काट लिया है, लेकिन थोड़ा पतला काटा है बस। अब मैंने एक कढ़ाई लिया है, कढ़ाई में डाला है सरसों का तेल, क्योंकि मैं ऑयल सरसों वाला ऑयल यूज़ करती हूँ। आप रिफाइन यूज़ करते हो तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इसमें मैंने एग को डाल दिया है। एग को हम पड़ेंगे करेंगे गोल्डन फ्राई पहले। देखिए, एग हमारा गोल्डन फ्राई हो चुका है, इसे मैं निकाल लूँगी अब। देखिए, निकालने के बाद कितना सुंदर और भी कलर इसका दिख रहा है। अब हम बनाते हैं ग्रेवी। तो मैंने उसी ऑयल में, इतना ऑयल सफिशिएंट है, मैं फोर टेबल स्पून ऑयल होगा, उसके करीब ऑयल होगा। मैंने उसमें जो कटा हुआ प्याज था ना, उसको ऐड कर दिया है। अब इसे प्याज को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, पिंक से थोड़ा ज़्यादा फ्राई करेंगे। देखिए, मैंने पिंक से थोड़ा ज़्यादा फ्राई किया है। बस प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड किया, डेढ़ टेबल स्पून है ये। बस अब हम ऐड करेंगे मसाला, एक छोटी चम्मच हल्दी। देखिए, तीखी आप कम या ज़्यादा खाते अपने हिसाब से मिर्च का पाउडर रखें। मैंने ज़ीरा पाउडर डाला है दो टीस्पून, और मैं दो टीस्पून धनिया पाउडर भी ऐड करूँगी। उसके साथ में मैं थोड़ा सा गरम मसाला ऐड किया मैंने बस। नमक स्वाद के अनुसार रखें।
बस ये सारा कुछ तो मैंने डाल के अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। और इस ग्रेवी को मुझे हमें थोड़ा सा पकाना है। मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया, बिल्कुल थोड़ा सा। और इसको लो फ्लेम पे अच्छे से दो से दो मिनट दो मिनट, चार मिनट आप इसे बनाएँगे ना तो ये अच्छे से टमाटर गल जाएगा। और मैंने तेज़ पत्ता डाला है, आप तीन चार ऐड कर दे ज़रूर, इससे थोड़ा फ्लेवर अच्छा आता है। देखिए मैं तीन चार मिनट तक उसको लो फ्लेम पे भुना था और ना वो देखिए टमाटर भी गल गए हैं, मसाले भी थोड़ा अच्छे से भुन गए हैं। उसके बाद मैंने aloo को ऐसे हाथ से क्रश करके डाल दिया था ताकि aloo का एक थिक सा अच्छा सा ग्रेवी हो और aloo के अंदर अच्छा और aloo के अंदर अच्छा सा फ्लेवर हो। और मैंने तीन aloo क्रश करके डाला था और दो aloo मो, मोटे ऐसे रफली तोड़ के बस डाल दिया था। और अच्छे से aloo को मसाले के संग मिक्स करके अच्छे से भूनेंगे तीन मिनट के लिए, तीन से तीन मिनट से चार मिनट के लिए उतना सफिशिएंट है क्योंकि मसाला हमारा पहले से ही भुना हुआ है। और इसी वक्त में हम नमक भी टेस्ट कर लेंगे, अगर नमक कम होगा तो हम ऐड कर देंगे। तो देखिए मैंने aloo को तीन से तीन मिनट से चार मिनट तक भून लिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे हमारे ग्रेवी के हिसाब से पानी। तो आप चाहे तो थिक भी रख सकते हैं और आप चाहे तो थिन भी रख सकते हैं, मोटा पतला आपके ऊपर है। तो मैंने ना थोड़े से मोटे साइड में ग्रेवी को रखा था क्योंकि ये मोटे साइड में रखेंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगता है। तो और अब इसमें हम ऐड करेंगे अंडा। अंडे अंडे को ऐड करने के बाद हम इसको रख देंगे अच्छे से बॉयल आने के लिए। ग्रेवी के साथ अंडा को बॉयल आने देंगे पहले। और ये देखिए मैंने साथ में थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर दिया है, आपके पास हो तब ज़रूर ऐड कीजिए, इससे ना एक और अच्छा फ्लेवर आता है। और अभी ठंड का धनिया पत्ता जो होता है ना वो काफ़ी टेस्टी खाने को बनाता है, तो आप ज़रूर ऐड करें। तो देखिए ये ग्रेवी आ चुका है और सब्ज़ी बनके हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो चलिए इसे हम सर्व करके मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट मोड रखा है और मैं देखिए निकाल के आपको दिखा रही हूँ। तो देखिए कम मसालों में, कम ऑयल में देखिए कितना अच्छा सा सब्ज़ी बन के रेडी है फ्रेंड्स। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को अगर पहली बार देख रहे हैं तो, और लाइक शेयर कर दीजिएगा वीडियो पसंद आए तो। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।